Hello my dear students, welcome to class 11 geography. और आज हम देखेंगे लेक्चर नंबर 5 चैप्टर नंबर 2 और अपना चैप्टर चल रहा है structure and physiography of India. और आज हम मतलब थोड़ा और अंदर की तरफ स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अब हम देखेंगे फिजियोग्राफिक डिवीजन्स ऑफ इंडिया, ठीक है। इंडिया के फिजियोग्राफिक डिवीजन्स मतलब इंडिया को फिजिकल स्ट्रक्चर के आधार पर कितने भागों में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो based on macro variations India can be divided into following physiographic divisions. मतलब बहुत बहुत बड़े वेरिएशन, बहुत ज़्यादा बड़े बदलाव। आपको अगर इंडिया का मैप देखोगे तो इंडिया के मैप में आपको कहीं पे तो आपको देखेंगे माउंटेन्स, कहीं पे आपको देखेंगे प्लेन्स, कहीं पर आपको दिखेगा प्लेट्यू, कहीं पर आपको दिखेंगे कोस्टल प्लेन्स, और कहीं पर आपको डेजर्ट दिखेगा, कहीं पर आपको आइलैंड दिखेंगे। तो ये क्या है, बहुत बड़े बड़े वेरिएशन हैं, बहुत बड़े बड़े अंतर हैं। तो इन मैक्रो वेरिएशंस के आधार पर इंडिया को छह फिजियोग्राफिक डिवीजन्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहला है the northern and north east mountain, the northern and north east mountain. ये देखो नॉर्थ हो गया, और ये वाली जो डायरेक्शन है ये है नॉर्थ ईस्ट, और ये वाली जो डायरेक्शन है ईस्ट, <coughs> ठीक है, ये नॉर्थ। तो Himalaya जो माउंटेन है ये नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट दोनों डायरेक्शन को कवर कर रहा है। नॉर्थ में भी है और नॉर्थ ईस्ट से नॉर्थ ईस्ट की तरफ भी है, नॉर्थ से नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट की तरफ, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा है दी नॉर्दर्न प्लेन्स, अभी मैं दिखाऊंगा। तीसरा है the peninsular plateau, the Indian desert, the coastal plains और आइलैंड्स। तो ये छः हैं फिजियोग्राफिक डिवीजन्स, और ये छः खत्म करने के बाद अपना चैप्टर हो जाएगा फिनिश। मगर इतना आसान नहीं है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में इन चीज़ों को पढ़ने वाले हैं। बुक में बहुत सारी चीज़ें इनके बारे में दे रखी हैं, तो विद पिक्स इनको मैं आपको बताऊंगा। तो ये रहे आपके छः फिजियोग्राफिक डिवीजन, और ये रहा इंडिया का मैप। कलर वाइज आपको पता चल जाएगा। ये वाला जो चॉकलेटी कलर है ये Himalaya, जितना भी है Himalaya. दूसरा ये ग्रीन ग्रीन कलर का ये है नॉर्दर्न प्लेन्स, ये है थार डेजर्ट, ये है डेक्कन प्लेट्यू, और इधर के ये है कोस्टल प्लेन्स। क्या है? कोस्टन कोस्टल प्लेन्स, और ये है आइलैंड, ये लक्षद्वीप और ये अंडमान एंड निकोबार। तो मेजर फिजियोग्राफिक डिवीजन्स कोई पूछ ले आपसे तो आपको बता दें सर कि मेजर फिजियोग्राफिक डिवीजन छः हैं, ठीक है। Let's start one by one. सबसे पहले हम देखेंगे the north and north eastern mountains. मतलब हम एक बात करने वाले हैं Himalaya माउंटेन की बात करने वाले हैं, जो नॉर्थ से नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में क्या करता है, रन करता है, ठीक है। एक मैं छोटा सा मैप देख मतलब एक मैप दिखाता हूँ, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा। देखो Himalaya को हम तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं मेनली। कितने भागों में? तीन भागों में डिवाइड किया जा सकता है। नंबर एक, एक है ट्रांस Himalaya. कौन सा Himalaya? ट्रांस Himalaya. और इसमें माउंटेन्स रेंजेज आती हैं। माउंटेन रेंजेज मतलब ये कैसे माउंटेन है, एक ऐसे माउंटेन जा रहा है, एक ऐसे माउंटेन जा रहा है, तो इनको बोलते हैं माउंटेन रेंजेस। तो ट्रांस Himalaya जो है इसमें तीन माउंटेन रेंजेज मेनली हैं, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर। दोबारा मैं बता रहा हूँ, ट्रांस Himalaya में तीन माउंटेन रेंजेज हैं, काराकोरम, लद्दाख और जास्कर। इसके बाद है Himalaya. Himalaya को हम तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, ग्रेट Himalaya या इसको हिमाद्री के नाम से जाना जाता है, दूसरा है मिड Himalaya या लेसर Himalaya के नाम से जाना जाता है, तीसरा है आउटर Himalaya या शिवालिक के नाम से जाना जाता है, और तीसरा है पूर्वांचल। पूर्वांचल मतलब पूरब की साइड में, पूर्वा पूर्वांचल मतलब पूरब की साइड का मतलब क्या है, ईस्ट की तरफ। अब देखो यहाँ से Himalaya स्टार्ट हो रहा है और यूँ चल रहा है, तो ये वाला जो एरिया है ये है पूर्वांचल, ठीक है। अच्छा, अब इसमें कुछ और चीज़ें देखते हैं जो आपको बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली हैं। धीरे धीरे देखो, ये जम्मू कश्मीर वाला रीजन है, ध्यान रखना। अच्छा, यहाँ पर ऐसे करके ये जो है इसको हम बोलते हैं काराकोरम माउंटेन रेंज। ये वाली जो माउंटेन रेंज है इसको हम बोलते हैं लद्दाख माउंटेन रेंज। नीचे ये वाली जो रेंज है, सॉरी लद्दाख, ये वाली जो है ना ये ये जास्कर है, यहाँ पर एक मिस्टेक है, ये वाली कौन सी है, जास्कर, जास्कर, ठीक है, इसको जास्कर लिख लेना आप, ठीक है। तो पहली काराकोरम, फिर दूसरी है लद्दाख और तीसरी वाली है जास्कर, और फिर इसके नीचे ये जा रहा है आपका ग्रेट Himalaya. क्या जा रहा है, ग्रेट Himalaya. यहाँ पर ये वाली है मिड Himalaya और सबसे नीचे है शिवालिक, ठीक है। तो ऊपर वाला जो Himalaya जिसमें तीन माउंटेन रेंजेज आ रही हैं, कौन कौन सी हैं, काराकोरम, लद्दाख और जास्कर, इसको हम बोलते हैं ट्रांस Himalaya के नाम से जाना जाता है या पार Himalaya के नाम से भी इसको जानते हैं। इनके नीचे ग्रेट Himalaya, ग्रेट Himalaya के नीचे पैरेलल में मिड Himalaya और मिड Himalaya के सबसे नीचे शिवालिक, ठीक है। तो अगर कोई नॉर्थ से साउथ पूछे तो आपको बताना है नॉर्थ में सबसे ऊपर ट्रांस Himalaya, फिर ग्रेटर Himalaya या मिड Himalaya, सॉरी वो आपका हिमाद्री या ग्रेट Himalaya, फिर मिड Himalaya और फिर शिवालिक, और लास्ट में यहाँ पर आपका आ जाएगा पी, ये पूर्वांचल आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, Himalaya के ऊपर भी यहाँ पर एक है पामीर नॉट, पामीर प्लेट्यू। क्या है, पामीर प्लेट्यू, जिसको वर्ल्ड की रूफ कहा जाता है। इधर एक माउंटेन है टियानसेन और इधर एक माउंटेन है हिंदू कुश, इधर एक माउंटेन जा रहा है कुनलुन, ठीक है। ये चीन के हैं, चीन चीन में है। अच्छा, यहाँ पर जो काराकोरम है इस पर एक माउंटेन पीक पाई जाती है जिसका नाम है के टू। ध्यान रखना, काराकोरम में एक माउंटेन पीक पाई जाती है जिसका नाम है के टू और जिसकी हाइट है 8611 मीटर, ठीक है। ध्यान रखना, ये भारत की सबसे बड़ी माउंटेन पीक है के टू। और मगर ये एरिया कैसा है, डिस्प्यूटेड है, क्योंकि आज की डेट में ये आता है पीओके में, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, ठीक है। तो डिस्प्यूटेड है, अगर डिस्प्यूटेड में हाई हाईएस्ट पीक पूछे तो के टू, और इसके बाद आती है कंचनजंगा। कौन सी आती है, कंचनजंगा, ठीक है। तो ये माउंटेन पीक्स हैं। फिर आता है आपका लद्दाख और ये है जास्कर। क्या है, जास्कर।
ओके, आ, ये वाली जास्कर है, फिर ये ग्रेट Himalaya. अच्छा, ग्रेट Himalaya में भी यहाँ पर एक माउंटेन पीक है जिसका नाम है नंगा पर्वत, ठीक है। और ग्रेट Himalaya में यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में भी एक माउंटेन पीक है जिसका नाम है नामचा बारवा। क्या है? नामचा बारवा। देखो ये नाम आपको सुनाई देंगे थोड़ी देर बाद, ध्यान रखना। और ये शिवालिक का जो एक्सटेंशन है ये यहाँ तक नॉर्थ ईस्ट तक है। और आपको पता है यहाँ पे बांग्लादेश है और यहाँ पे ये नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट्स हैं, इनका याद रखना है। क्या है? यहाँ पे बांग्लादेश और यहाँ पे नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, तो इनका भी आपको नाम याद रखना है। अच्छा, ग्रेट Himalaya के नीचे कुछ माउंटेन रेंजेज हैं। पहली है ये वाली जिसको हम बोलते हैं पीर पंजाल, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में है। फिर है आपकी धौलाधर, दूसरी कौन सी है? धौलाधर, ये हिमाचल प्रदेश में। फिर है आपकी नागटिब्बा, नागटिब्बा उत्तराखंड में। फिर एक महाभारत रेंज, महाभारत रेंज नेपाल में। कहाँ पर है? नेपाल में। और ये तीनों के तीन, ये चार की चार, पीर पंजाल, धौलाधर, नागटिब्बा, महाभारत, ये चारों की चारों किस में आती हैं? ये आती हैं आपकी मिड Himalaya. कौन से में? मिड Himalaya में। और फिर इसके बाद नीचे नीचे शिवालिक, ये हो गया आपका शिवालिक। और ये जो माउंटेन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है ऐसे, ये है अराकन योमा माउंटेन, जो कि म्यांमार तक है। कहाँ में? म्यांमार पर है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद और कुछ देख लेते हैं थोड़ा थोड़ा। यहाँ पर एक माउंटेन दिखाई दे रहा है, ये है सुलेमान। कौन सा है? सुलेमान है पाकिस्तान में। और हिंदू कुश आपको मिलेगा अफगानिस्तान में, ठीक है। और इसके अलावा कुछ माउंटेन पीक्स और हैं, जैसे नंदा देवी, ये उत्तराखंड में, अन्नपूर्णा, माउंट एवरेस्ट, ये दोनों नेपाल में। और ध्यान रखना Himalaya की सबसे हाईएस्ट जो पीक है वो कौन सी है? माउंट एवरेस्ट है, जिसकी हाइट 8848 मीटर है। कितनी है? 884 मीटर, ठीक है। इसके अलावा कंचनजंगा, ये सिक्किम में है, ये भी क्या है? माउंटेन पीक है। नामचा बारवा ये कहाँ पर है? ये आपका अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। तो ये Himalaya का एक छोटा सा मतलब आपको मैप है, याद रखना है, हो सकता है तो उसको बना लेना आप, ठीक है, काम आएगा आपके। ये पूर्वांचल Himalaya, पूर्वांचल मतलब नॉर्थ ईस्ट की तरफ का जो Himalaya, जैसे यहाँ बांग्लादेश हो गया और यहाँ पर जैसे ये अरुणाचल प्रदेश और बहुत सारे स्टेट्स हैं, जैसे यहाँ पे मेघालय, ठीक है। तो कुल मिला के यहाँ पे कई सारे स्टेट्स हैं, जैसे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ठीक है। तो यहाँ पे जो Himalaya है इसको हम क्या बोलते हैं? पूर्वांचल के नाम से जानते हैं। यहाँ पर बहुत सारी हिल्स पाई जाती हैं, जैसे यहाँ पे ऊपर की बात करें, यहाँ पे दाफला हिल, फिर मिरी, अभोर, मिसमी, यहाँ पर ये हिल्स हैं। इसके अलावा नागालैंड में नागा हिल्स, मणिपुर में आपकी मणिपुर हिल्स, और मिजोरम में मिजो लुसाइया पहाड़ी हिल्स हैं, और त्रिपुरा में त्रिपुरा हिल्स हैं। ऐसे करके यहाँ पर भी हिल्स पाई जाती हैं। और साथ ही साथ में गारो, खासी, जयंतिया ये भी मेघालय में पाई जाती हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये हो गया आपका कौन सा Himalaya, पूर्वांचल Himalaya. ओके, अब ये मैप है, आप देख सकते हो हिमाचल जो है यहाँ से यहाँ तक ऐसे करके फैला हुआ है और मतलब जम्मू कश्मीर से अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है, बिल्कुल ऐसे ही देख सकते हो आप। ये और देख सकते हो इंडिया के मैप में, ये भी किसका है, Himalaya का एक्सटेंशन है, ये भी Himalaya का एक्सटेंशन है, ये भी Himalaya. इधर हिंदू कुश अभी हमने देखा था, ये काराकोरम रेंज, ये Himalaya, Himalaya के नीचे इंडो गैंगेटिक प्लेन्स, ठीक है। ये माउंटेन रेंजेज हैं जिसमें सबसे ऊपर काराकोरम, फिर लद्दाख, फिर जास्कर अभी मैंने बताई थी, पीर पंजाल, धौलाधर, नीचे शिवालिक, ये सारी चीज़ें मैंने आपको अभी जस्ट बताई हैं। मेजर पीक्स की बात करें Himalaya पे तो सबसे हाईएस्ट पीक मतलब पीक मतलब चोटी, सबसे ऊंची चोटी Himalaya पे है माउंट एवरेस्ट 8848 मीटर जो कि नेपाल में है। के टू जिसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है, ये पी ओ के में है, 8611 मीटर है और ये काराकोरम रेंज में आती है। फिर है कंचनजंगा, इसकी हाइट है 8586 जो कि इंडिया में आती है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। अच्छा, छोटी सी चीज़ मैं यहाँ पे और आपको ऐड कर देना चाहता हूँ, Himalaya का फॉर्मेशन कैसे हुआ, Himalaya के फॉर्मेशन से संबंधित कुछ सिद्धांत दिए हुए हैं कुछ साइंटिस्टों ने, ये या जोलो जोलॉजिस्ट मान लो या Geography की जो स्टडी कर रहे हैं उन्होंने कुछ सिद्धांत दिए हैं। क्या सिद्धांत दिया है कि Himalaya का ओरिजिन कैसे हुआ? तो Himalaya के ओरिजिन से संबंधित ये सिद्धांत है जिसमें बताया जाता है, क्या बताया जाता है कि एक प्लेट हुआ करती थी, जैसे ये इंडिया वाली प्लेट आपको बताया था मैंने कि पूरा विश्व में दो मतलब भाग थे, भूभाग थे या एक लैंड मास थे, ऊपर था लॉरेशिया, नीचे था गोंडवाना लैंड, बीच में टेथिस ओशियन हुआ करता था। गोंडवाना लैंड से एक प्लेट इससे अलग होती है और ये वाली प्लेट का नाम था इंडियन प्लेट। और ये प्लेट फिर किधर की तरफ जर्नी स्टार्ट करती है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ जर्नी स्टार्ट करती है, मतलब इक्वेटर को क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाती है। अब ये अपनी जर्नी कर रही है कौन, इंडिया वाली प्लेट, और यहाँ पर ऊपर की तरफ थी यूरेशिया वाली प्लेट। यहाँ पे आप देखोगे ये वाली जो प्लेट है ऊपर सारी की सारी ये कौन सी है, यूरेशियन प्लेट है। इंडिया वाली प्लेट, ये वाली प्लेट यूरेशिया वाली प्लेट से क्या करती है, टकराती है। तो टकराने पर यहाँ पर जो बीच में सेडिमेंट्स हुआ करते थे, पहले यहाँ पर टेथिस ओशियन हुआ करता था तो उसमें सेडिमेंट्स थे, वो सेडिमेंट्स राइज करने लगते हैं और जन्म होता है किसका, Himalaya का। तो Himalaya ऐसे करके यो आप देखने को मिलेगा, ये क्या है, पूरा की पूरा Himalaya, Himalaya देखने को मिला। तो Himalaya किसका रिजल्ट है, दो प्लेट्स के कॉलिजन का, कौन कौन सी, यूरेशियन प्लेट और इंडिया वाली प्लेट का, ठीक है। ये चीज़ आपको हमेशा माइंड में फिट करके रखनी है। तो north, the north and north eastern north eastern mountains, mountains की बात कर रहे हैं। अब हम बुक की शुरुआत करते हैं। अब तक हम कुछ बेसिक्स देख रहे थे। The north and north eastern mountain consist of the Himalayas and north eastern hills. अभी मैंने नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स बताई थी जिनको पूर्वांचल हिल्स के नाम से जानते हैं। तो ये जो Himalaya है, ये हिम, द Himalaya मतलब Himalaya में आपका क्या क्या आ जाएगा, ग्रेटर Himalaya, मिड Himalaya और शिवालिक, और इसके अलावा जो नॉर्थ ईस्ट हिल्स हैं इन सबको मिलाकर क्या बनता है, north and north north eastern mountains बनता है। The Himalaya consist of series of parallel mountain ranges. Himalaya में आपको पता है कई सारी लाइन लगा के माउंटेन रेंजेज पाई जाती हैं, काराकोरम, इसके बाद आपकी लद्दाख, इसके बाद आपकी जास्कर, पीर पंजाल, ठीक है, ऐसे का धौलाधर, बहुत सारी मैंने माउंटेन रेंजेज बताई हैं। तो इन सारी माउंटेन रेंजेज को मिला के बनता है Himalaya. यहाँ पे आप देख सकते हो कई सारी काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, शिवालिक माउंटेन रेंज, ठीक है, ये सारी सारी मिलके क्या बनाती हैं, Himalaya बनाती हैं। Some of the important ranges are the greater Himalaya range. सबसे बड़ी, सबसे इंपॉर्टेंट रेंज कौन सी है, greater Himalayan range. Greater Himalayan range, इसमें दोनों चीज़ आ जाती हैं, एक तो इसमें ग्रेट Himalaya आता है और एक शिवालिक आता है। ध्यान रखना ग्रेटर हिमालयन रेंज में क्या क्या आता है, ग्रेट Himalaya और शिवालिक इसका पार्ट है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। The general orientation of these ranges is from north west to south east direction in the north western part of India. पहली बात तो ये इंडिया है तो इसका नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट कौन सा हो गया, ये नॉर्थ और ये वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट वाले पार्ट में इसका ओरिएंटेशन कैसा है, ओरिएंटेशन मतलब किस प्रकार से इसकी स्ट्रक्चर है, मतलब किस दिशा में। तो देखो यहाँ पे ये हो गई नॉर्थ डायरेक्शन, ये हो गई साउथ, ये हो गई ईस्ट और ये हो गई वेस्ट। ये वाली कौन सी नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन हो जाएगी और ये वाली कौन सी हो जाएगी, साउथ वेस्ट डायरेक्शन हो जाएगी। इन डायरेक्शन की बात करें तो ये नॉर्थ वेस्ट और ये वाली साउथ ईस्ट। अब देखो तो हम बात कर रहे हैं कि जो नॉर्थ वेस्ट वाला इंडिया का हिस्सा है, ये वाले हिस्से में इसकी डायरेक्शन कैसी है। तो सिंपल सी बात है, इसकी डायरेक्शन ऐसे है, मतलब इधर आ जाएगा नॉर्थ वेस्ट और इधर आ जाएगा साउथ ईस्ट, ठीक है। आप देख पा रहे हो ना, ये जो डायरेक्शन है कैसे है, इधर तो क्या आ जाएगी साउथ ईस्ट, इधर आ जाएगा नॉर्थ वेस्ट। तो ध्यान रखना general orientation of these ranges is from north west to south east direction. कहाँ पर, नॉर्थ वेस्टर्न वाले पार्ट में। तो इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न वाला पार्ट है इसमें माउंटेन रेंजेस की ओरिएंटेशन ऐसे है जो आप, ठीक है। Himalaya in the Darjeeling and Sikkim region, ठीक है, सिक्किम और दार्जिलिंग वाले क्षेत्र में जो Himalaya है वो ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन में रन करते हैं। कौन सी डायरेक्शन में, ईस्ट टू वेस्ट। यहाँ पर जो ये Himalaya हैं ये कैसे मूव कर रहे हैं, ईस्ट से वेस्ट। यहाँ पर कैसे मूव कर रहे हैं, नॉर्थ वेस्ट से साउथ ईस्ट की डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ठीक है। वाइल जबकि अरुणाचल प्रदेश में they are from south west to north east, south west to north east, मतलब ऐसे मूव कर रहे हैं। ये डायरेक्शन हो गई साउथ वेस्ट और ये हो गई नॉर्थ ईस्ट। कौन से वाले रीजन में, अरुणाचल प्रदेश में, बिल्कुल सही बात है। ये देखो ऐसे ही मूव कर रहे हैं, पहले तो ऐसे आ रहे थे, फिर ऐसे होते हैं, फिर ऐसे हो जाते हैं, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश वाले रीजन में कैसे मूव कर रहे हैं ये, ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है, ईस्ट टू वेस्ट। और सॉरी एक चीज़, ये जो दार्जिलिंग और सिक्किम है यहाँ पे ईस्ट टू वेस्ट है, जबकि अरुणाचल प्रदेश में कैसे ऐ, ऐसे है अरुणाचल प्रदेश में, मतलब नॉर्थ वेस्ट से, किधर से, नॉर्थ वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट कौन सा हो जाएगा, ये नॉर्थ हो गया, ये वेस्ट हो गया, ठीक है, ये वाला नॉर्थ वेस्ट से साउथ वेस्ट।